नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन इस टीएनसी के इंटरव्यू की कड़ी के अंदर। और आज हम लोग एक बहुत ही बड़ा इंटरव्यू करने जा रहे हैं। आज हमारे साथ एक बहुत ही बड़ी संघर्ष की कहानी जुड़ी है, जिन्होंने बहुत ही लंबे स्ट्रगल के बाद बहुत ही अच्छी रैंक के साथ निमहांस में सिलेक्शन लिया है। तो मैं आज उन सब के आपके साथ उन पूरा का पूरा इंटरव्यू लेने वाला हूं, किस प्रकार से सिलेक्शन लिया जाता है, किस प्रकार से पेशेंस रखा जाता है और क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है। तो मैं welcome करता हूं भरत जी का। तो बिल्कुल welcome है टीएनसी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे।
Good evening all of. मैं सबसे पहले तो धन्यवाद देना चाहता हूँ टीएनसी टीम के डायरेक्टर सर और हमारे एसएनओ सर भोजराज सर का। Specially thank you very much sir for guide me, support me in motivation and all this thing. और टीएनसी टीम को भी मैं पूरी तरह से धन्यवाद देना चाहूँगा। काफ़ी मेरे को बेनिफिट मिला इस कोचिंग इंस्टीट्यूट से।
पहले जैसे कि टीएनसी की हमेशा परंपरा रही है, जो भी हमारे टीएनसी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आता है तो ये आपके लिए छोटा सा चॉकलेट वाला गिफ्ट कि आप इसे बिल्कुल हमेशा ऐसे ही आगे बढ़ते रहें। आप ये इंटरव्यू हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं भरत जी आपसे ये इंटरव्यू करूंगा और इस इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें मैं आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि इस इंटरव्यू को बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं। अब आप एक सिलेक्टेड टीएनसी के स्टार बन चुके हैं, तो आपको बहुत सारे लोग फॉलो करेंगे। तो मैं ये सबसे पहले जानना चाहूंगा कि आप अपना इंट्रोडक्शन दें, आप कहां से प्रॉपर बिलोंग करते हैं और आपने कहां से नर्सिंग की है।
Myself sir Bharat Kumar Salvi, father name is Bhanwarlal Salvi, from Chittorgarh Rajasthan से हूँ मैं, और बीएससी नर्सिंग मैंने उदयपुर मास कॉलेज से करी है सर।
ओके, आप उदयपुर से बीएससी नर्सिंग कॉलेज किए हैं और उसके बाद यहाँ तक आप आए हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हर अमूमन एक बच्चों से मेरा ये क्वेश्चन होता है कि ये जो मैंने आपसे ये पहले कहानी सुनी है और आपके बारे में मैं बहुत ही अच्छी तरीके से जानता हूँ कि आपने बहुत ही लंबा संघर्ष किया है। तो ये होता है कि अमूमन मैं जो आप ये क्वेश्चन पूछूंगा वो बच्चों के क्वेश्चन होंगे। तो आप बताइए कि जो लंबा संघर्ष रहा है उसमें आपको कहीं ऐसा नहीं लगा कि अब हिम्मत हार चुके हैं, अब तो मेरा कहीं सिलेक्शन नहीं होगा, उस समय आपने क्या स्ट्रेटजी यूज की थी?
सर डेफिनेटली रहा है। मैं काफ़ी टाइम से प्रयास कर रहा था, सफलता नहीं मिल रही थी, और मिल भी रही थी तो मैं बॉर्डर लाइन था। हर बार जब भी एग्जाम होता है और सिलेक्शन नहीं होता तो मैं डिप्रेशन में चला जाता था, या मेरे को ऐसा लगता था। लेकिन फिर भी वापस एक उम्मीद रहती है कि चलो कोई नहीं, इस बार नहीं फिर नेक्स्ट बार, फिर नेक्स्ट बार, ऐसे करते करते हर बार बॉर्डर लाइन पर रहा, किनारे पर रहा। और मेरे को टीएनसी का एक सपोर्ट मिला जिससे मेरे को काफ़ी मोटिवेशन मिला। मैं मतलब इतना कैसे बोलूँ मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन मैंने टीएनसी से कंटिन्यू 1 ईयर तक पेपर फाइट किया था टीएनसी का, और कंटिन्यू मैं पेपर देता था। उससे मेरी है ना मतलब पेपर देने की कैपेसिटी बढ़ी, टाइम कंज्यूमिंग का मैनेजमेंट हुआ, नेगेटिव कंट्रोल हुआ, और जो भी मेरे को डाउट होता था मैं वो स्क्रीनशॉट लेके सर को भेजता था और सर जब भी टाइम मिलता है मेरे को रिस्पॉन्स करते और उसका आंसर भी देते थे। मैं मतलब मेरे को रात को 2-2 बजे भी सर ने फ़ोन करके डाउट सोल्व किए हैं, आज भी मेरे को याद है वो बात बहुत सारी। और हर बार मेरे को मोटिवेट किया है और हर बार एग्जाम होते ही सर मेरी रैंक पूछते थे, फिर बोलते कोई बात नहीं भरत, नेक्स्ट टाइम, फिर नेक्स्ट टाइम, ऐसे करते करते बहुत ज़्यादा मतलब सपोर्ट किया TNC team ने। कोचिंग मैंने किसी अदर इंस्टीट्यूट से की थी, लेकिन जो बाहर ने जो पेपर दिए थे वो मैंने TNC team से दिए थे और बहुत मिनिमम रेट में जो पेपर था, मतलब ऐसा कोई ज़्यादा चार्जेस भी नहीं था, मतलब दिन के 15 रुपये 20 रुपये का चार्ज था, बहुत कम चार्ज था, लेकिन काफ़ी सपोर्ट मिला और ऑल ओवर इन्होंने इंक्लूड किया था, उसमें सारी सब्जेक्ट को इंक्लूड किया था और काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिला उसका। चलो मैंने पेपर उस समय दिया, उस समय नहीं मिला, लेकिन बॉर्डर लाइन पे था, लेकिन एंड टाइम पे मेरे को मूवमेंट और आप फिर जो मैं चाहता था वो सफलता मेरे को मिल ही गई फाइनली।
ये जो सफलता है रियली एक बहुत ही अप्रिशिएबल सफलता है। और मैं ये बोलता हूँ कि बहुत सारे बच्चों का सपना होता है कि जो एक इलेक्ट्रॉनिक सिटी होती है बैंगलोर, बहुत ही अच्छी सिटी है, वहाँ पे आपने सिलेक्शन लिया है। और यहाँ पे जबकि बहुत सारे बच्चों का ये NIMHANS में जाने का एक सपना होता है, वो आपको ये नहीं मिला है। तो भगवान कहीं ना कहीं, भगवान के घर में देर है लेकिन कहीं अंधेर नहीं है, वहाँ पे आपको 101% जरूर जरूर सफलता मिलती है। तो मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहूँगा कि जैसे आपने ये जो सफलता कंटिन्यूशन में की है, इसके पीछे जो आप जो बुक्स जो रेफर करते थे, किस प्रकार से बुक्स को पढ़ते थे, किस प्रकार से आप स्ट्रेटजी यूज करते थे। और मुझे आज भी एक चीज़ याद है कि आपके जो बिल्कुल करीबी दोस्त जो कि घनश्याम जी, जिनको मैं अच्छे से जानता हूँ, जो कि सिलेक्टेड हो गए थे, उस समय एक दो दोस्त एक ही रूममेट हो और एक दोस्त जब निकल जाता है तो दूसरा दोस्त अगर पीछे रह जाता है, कहीं ना कहीं दुआएं लगती है, लेकिन कहीं ना कहीं मन में थोड़ा सा वो रहता है कि यार काश मैं भी निकल जाता। उस समय आपने किस प्रकार से मैनेज किया और आपको किस प्रकार से आपके दोस्त से सपोर्ट मिला?
ये बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन एक होता है ना, जैसे दो रूममेट हैं और एक का हो जाता है और एक का नहीं होता है, तो एक बहुत बड़ा इंटरनली एक चोट लगती है। लेकिन वो मेरे को काफ़ी सपोर्ट मिला, क्योंकि फिर मन में ये था ना कि उनका हो गया तो मेरा भी होना चाहिए। फिर भी मैं कंटिन्यू लगा हुआ था, कंटिन्यू लाइब्रेरी ज्वाइन कर रखी थी और मतलब ये था कि मैं पढ़ाई को मतलब कंटिन्यू डेडिकेट के साथ मतलब 6 our 7 our 8 our में टाइम देता था स्टडी को और कंटिन्यू। और बुक तो मैंने ऐसा था कि मैंने लगभग सारी बुक रेफर कर ली थी पढ़ने में, लेकिन मैं कहना ये चाहूंगा आप कोई सी भी बुक पढ़ो लेकिन एक ही पढ़ो, एक ही पढ़ो, चाहे एनक्लेक्स ही उठा लो, उसको पूरी पढ़ो, कंसेप्ट से पढ़ो और अच्छे से पढ़ो, बस एक ही बुक। मैं नहीं बोलूंगा टारगेट आई पढ़ो, PR Yadav पढ़ो, लिपिनकोट पढ़ो, मोजबी पढ़ो, कोई नहीं, आप कोई सी भी एक बुक पढ़ो, अच्छे से पढ़ो और कोई सी भी एक मतलब टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, जिससे आपका negative control, time consuming, paper देने का तरीका, मतलब वो सारा आपका कंट्रोल हो सके, बस। और बाकी तो मैं क्या बोलना चाहूंगा।
ओके, टेस्ट सीरीज के अंदर जैसे आपने बात की कि टेस्ट सीरीज एक को ज्वाइन करनी चाहिए, तो आपने जैसे कि आपने बता रहा कि मैं TNC के साथ लगातार एक साल से पेपर दे रहा था, तो आपने किसी और जगह से भी टेस्ट सीरीज कभी परचेस करने की कोशिश की और वहां से थोड़ा सा TNC के अंदर आपको क्या बेनिफिट एक्स्ट्रा मिला?
मैंने और तो कहीं से ज्वाइन नहीं करी थी टेस्ट सीरीज, TNC की दे रहा था। 2-3 फायदे थे TNC के। एक तो ये था कि बहुत कम रेट में थी, दूसरी ये थी कि डाउट होता तो स्क्रीनशॉट लेके तुरंत भेज देते थे सर को, तो प्रॉब्लम सोल्व हो जाती। और मतलब ये सारा बेनिफिट उसमें था और ज़्यादा चार्जेज भी नहीं था, तो मैंने TNC को ही ज़्यादा बेटर माना। और अच्छा क्वेश्चन भी सारे लेवल के थे, वन लाइनर से लगा के रेशनल तक के भी थे, मीडियम की थे, लो भी थे, तो मतलब ओवरऑल उसमें इंक्लूड हो रहा था, ठीक है। उसके बाद particular topic wise subject wise भी था और कंबाइंड एग्जाम जो सारे सब्जेक्ट को इंक्लूड करते हैं वो भी उसमें इंक्लूड था। तो मेरे को वही बेस्ट लगा और मैंने वही चूज किया और कंटिन्यू एक साल तक दिया। और उसमें जो क्वेश्चन गलत होते थे वो मैं कॉपी लेके बैठता था, उसमें सारे जैसे आज के 10 क्वेश्चन गलत हुए, 20 गलत हुए, तो मैं उसमें लिखता रहा था। और जो फर्स्ट एग्जाम दिया था मैंने उसमें मेरी रैंक बहुत पीछे गई, लेकिन धीरे धीरे जैसे मैं अंडर 20 के अंदर आने लग गया तो मेरा कॉन्फिडेंस और बूस्ट हो गया कि नहीं नहीं मेरे को तो मजा आ रहा है, मतलब मैं फर्स्ट रैंक कब लाऊं, ऐसे करके काफी मतलब मेरे को हेल्पफुल मिला। मैं दिल की गहराइयों से सर को, स्पेशली भोजराज सर को, मेरे बहुत आइडियल मोटिवेटर और सारी टीम को तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। मैं इस मतलब NIMHANS सिलेक्शन का बहुत ज़्यादा शेयर देना चाहूँगा तो TNC team को देना चाहूँगा, जिन्होंने ऑलवेज मेरे को सपोर्ट किया, मोटिवेशन किया और आज इस मुकाम तक पहुँचाया। दिल से गहराइयों से धन्यवाद सर और पूरी टीम को।
Okay, thank you so much. ये बहुत ही अच्छा एक आपको एक मोटिवेशन सेशन होता है कि हम लोग जो आपके सिलेक्शंस, एक बहुत सारे बच्चे होते हैं कि कुछ लंबे समय के बाद कई बार सिलेक्शंस नहीं होता है, एक एग्जाम में नहीं होता, दूसरे एग्जाम में भी नहीं होता था, अपना पेशेंस के लेवल को खो देते हैं। और उन्हीं के सामने ये एक एग्जाम्पल है ये भरत जी की किस प्रकार से पेशेंस को मेंटेन किया जाता है। ये देखो इनकी बहुत ही एक लंबी संघर्ष की कहानी रही है। और हर बार एग्जाम के बाद जिस प्रकार से मैं बच्चों से रिजल्ट पूछता हूँ कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा लेट हो जाता है बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट पूछने में, क्योंकि एक लंबी लिस्ट होती है, तो मैं इनसे हमेशा रिजल्ट पूछा था कि क्या हुआ है, तो ये बताते सर ये एक नंबर से रह गया, कोई बात नहीं, हम अगली बार और ट्राई करेंगे। लेकिन भगवान जब भी देता है तो छप्पर फाड़ के देता है, और यही छप्पर फाड़ इनके लिए NIMHANS साबित हुआ है। बहुत ही अच्छी रैंक के साथ NIMHANS में एस्टेब्लिश हुए और रियल में 2 साल की जो लगातार मेहनत और 1 साल से लगातार TNC के पेपर दे रहे थे। और सबसे अच्छी विशेषता मुझे ये थी कि पेपर देना है तो देना ही है, पेपर देना है तो देना ही है। ये बहुत ही बड़ी क्वालिटी होती है, टाइम टू टाइम पेपर देना और अपना इवैल्यूएशन कंटिन्यू रखना। तो आप इस TNC के प्लेटफॉर्म पर आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमेशा आगे बढ़ते रहें और हमेशा आपका नाम, परिवार का नाम और TNC परिवार का नाम रोशन करें। जय हिंद, जय भारत एंड वंदे मातरम।
Thank you very much sir, thank you TNC team और स्पेशली सर <laughs> बहुत बहुत सारा thank you sir आपको।